Students, इस वीडियो में हम बेंजीन के कुछ और स्पेसिफिक रियाक्शन्स के बारे में पढ़ेंगे. Generally, बेंजीन अडिशन रियाक्शन्स नहीं देते हैं, लेकिन अगर हम काफी विग्रस कंडिशन्स लाइक हाई टम्प्रेचर और प्रेशन लेते हैं, तो निकल कैटेलिश्ट के प्रेशन्स में बेंजीन हाइड्रोजन के साथ रियाक्ट करके साइक्लो हेक्जेन अज प्रोड़क्ट दे देता हैं। वहीं अगर हम यूवी रेज के प्रेशन्स में बेंजीन का क्लोरिनेशन कराते हैं, तो ये हमें बेंजीन, हेक्जाक्लोराइड या फिर गेमेक्सीन एज प्रोड़क्ट दे देता हैं, जिसका शक्चर कुछ इस तरह से होता है। अगर हम बेंजीन का कंबशन कराते हैं, तो ये सूटी फ्लेम के साथ बर्न करके हमें CO2 और H2O देता हैं, जिसे हम इस reaction की help से दिखा सकते हैं। वैसे तो हम किसी भी हाइडरोकार्बन के combustion का general reaction कुछ इस तरह से लिख सकते हैं। कुछ aromatic hydrocarbons जिन में धे सारे बेंजीन रिंग प्रिजेंट होते हैं, वो काफी जादा toxic और carcinogenic होते हैं, यानि की cancer produce करने वाले substance होते हैं। एक्जाम्पल के लिए अगर हम वन्टू बेंजा एंथरसीन की बात करें या फिर हम 9-10 डाई मिथाइल 1-2 बेंजा एंथरसीन ले या फिर हम 3 मिथाइल कोलैंथरीन ले ये सारे कमपाउंड्स कार्सीनोजनिक होते हैं और हमारे बॉड़ी के लिए बहुत ही ज़्यादा भी होते हैं तो यहां से हम सिंपली यह कह सकते हैं कि पॉली नूक्लियर हाइड्रोकार्बन्स हमारे बॉड़ी के लिए काफी ज़्यादा हामफुल होते हैं ये कमपाउंड्स और गैनिक मैटेरियल्स लाइक टोबैको कोल्स या पेट्रोलियम के इनकम्प्लीट कमबशन से फॉर्म होते हैं और यूमन बॉडी में इंटर करके बहुत सारे बायो केमिकल रियक्शन्स के द्वारा हमारे डिने को अफेक्ट करते हैं और कैंसर प्रोड्यूस करते हैं इसी लिए अरोमाटिक हाइड्रोकार्बन्स का इनकम्प्लीट कमबशन बहुत ही ज़्यादा हो जाता है अब तक पढ़े हुए कॉंसेप्ट के हल्फ से आप इन सारे प्रोड्लम्स को सॉल्व कर सकते हैं